हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल के ऊपर। तो आज हम ये yes bank और uco bank की बात करेंगे। जो लोग इसके अंदर रैली के अंदर पार्टिसिपेट करना रह गया है और जो लोग ऑलरेडी इसके अंदर शेयर होल्ड करते हैं, ये वीडियो उन दोनों के लिए है। क्या लेवल्स हो सकते हैं, क्या टारगेट, आगे की रणनीति क्या हो सकती है, सभी इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। प्लीज़ वीडियो को आपसे मेरी रिक्वेस्ट है पूरा देखें और आपके कुछ सवाल है, कुछ समझ में ना आया तो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। सबसे पहले yes bank अभी देखें तो इक्कीस रुपये पर चल रहा है और इकतीस रुपये और सत्तर पैसे के ऊपर uco bank. तो अभी सवेरे का टाइम है और यहाँ पर देखें तो मैंने चार दिन पहले ये वीडियो पोस्ट की थी और यहाँ पर देखें तो uco bank तब छत्तीस रुपये था। क्लियरली मैंने बताया था कि ये सैंतीस रुपये के आसपास इसके अंदर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंट है और वही हुआ। सबसे पहले हम yes bank की बात करेंगे कि इसके अंदर तेज़ी आई तो क्यों आई। तो एक तो इसके अंदर न्यूज़ है कि एफ I I एक दिग्गज एफ I I है वो इसके अंदर निवेश करने जा रहा है, ये न्यूज़ भी है। और साथ ही साथ शनिवार को, पिछले शनिवार को, अभी अभी ये ताज़ा जानकारी है, ये उन्नीस दिसंबर की यहाँ पर पोस्ट आप देख सकते हैं कि जो अड़तालीस हज़ार फोर्टी एट थाउजेंड करोड़ बहुत बड़ी रकम है, इतना जो है इसका एन पी ए था, ये पैसे इसके फंसे हुए थे, उसको जो है ये पुनर्गठन का जो की कंपनी है जेसी फ्लावर्स, उनको ये लोग जो है ये सारा का सारा एन पी ए दे रहे हैं जो है पैसा रिकवर करने के लिए। तो ये काफ़ी बढ़िया न्यूज़ है yes bank के लिए। और यही इसने पहले भी बताया था कि फोर्टी एट थाउजेंड करोड़ जो कि जेसी फ्लावर्स एक बड़ी कंपनी है जो कि ऐसे एन पी एस है, उसको एन पी एस होते हैं, उसके पास से ये पैसा होता है वो ये रिकवर करते हैं। कुछ जो है फीस वो लोग ले लेते हैं, बाकी पैसा जो है उसके एसेट के ज़रिए उसको एन पी ए को रिकवरी करने में मदद करते हैं। तो यहाँ पर ये यही जानकारी है, इसी वजह से है पिछले दिनों के अंदर और yes bank का शेयर काफ़ी बढ़िया इसके अंदर एक रनअप देखने को मिला। यहाँ पर देखें तो इसके क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट भी हम देखेंगे कि इसका जो रेवेन्यू है इसके अंदर अच्छी खासी साल दर साल बढ़त हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखें तो अच्छी खासी बढ़त रही है। बैंक के जो रेवेन्यू है वही काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। इसका हालांकि प्रॉफिट जो है वो थोड़ा सा घटा है, लेकिन ये एक मामूली सी बात है, इसका जो रेवेन्यू है वो बड़ा है, वो काफ़ी बढ़िया बात है। यहाँ पर देखें तो सबसे बड़ी बात इसकी डिलीवरेबल क्वान्टिटी देखिए। यहाँ पर देखें तो दो दिसंबर की मैं बात करूँ तब से इसके अंदर एक अच्छी खासी डिलीवरी चालू हुई। यहाँ पर ये जो मैं बॉक्स बना रहा हूँ इसके ऊपर ध्यान अगर आप दें तो अच्छा खासा यहाँ पर डिलीवरेबल क्वांटिटी उठाई जा रही है। और सबसे अच्छी तो डिलीवरी यहाँ पर उठाई गई, यहाँ पर आप देख सकते हैं जहाँ पर मैं मार्क कर रहा हूँ, यहाँ से लेकर ये चार दिन के अंदर अंदर ही तकरीबन तकरीबन सौ करोड़ शेयर, यानी कि ये नौ दिसंबर से चौदह दिसंबर के बीच सौ हंड्रेड करोड़ शेयर जो है उठाए गए हैं डिलीवरी। काफ़ी बढ़िया, मतलब कि हंड्रेड करोड़ को अगर आप गुणा करें बीस रुपये के आसपास तो भी दो हज़ार करोड़ का निवेश जो है इसके अंदर इतना क्वांटिटी उठाया गया है, काफ़ी बढ़िया है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर आप ये वॉल्यूम भी देख सकते हैं, तो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी उठाई गई है। अभी ऊपर में ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से नीचे एक कंसोलिडेशन जोन में है, अभी इसके अंदर रैली अभी थमेगी नहीं। मैं शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूँ, short term to medium term, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ short term to medium term के लिए बात कर रहा हूँ, दो महीने, चार महीने, छः महीने, क्योंकि अगर इतना सारा माल यहाँ पर उठाया गया है तो ये रैली अभी ऐसे ही थमेगी नहीं, ये सिर्फ अपना जैसे ही कंट्रोल कंसोलिडेशन को ओवर करेगा, पूरा होगा कंसोलिडेशन, फिर से इसके अंदर एक रनअप देखने को मिल सकता है। अभी इसका प्राइस जो है इक्कीस रुपये है और इसका मेजर सपोर्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये मैंने एक टिक मार्क किया है, अठारह रुपये पच्चीस पैसे के आसपास है। आप साढ़े अठारह रुपये के आसपास देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा खासा इसने एक रेजिस्टेंट फेस किया था पिछले दिनों के अंदर। ये इसका डेली चार्ट है। अब मैं इसका मंथली चार्ट लगाना चाहता हूँ, थोड़ा सा लंबा चार्ट।
कि अगर देखें तो अब इसके अंदर किया क्या जा सकता है। आप जो लोग इसके अंदर होल्ड करते हैं वो इसकी होल्डिंग कंटिन्यू रख सकते हैं अठारह रुपये के आसपास का एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखकर, या आपका जो भी मन करे थोड़ा सा ऊपर का या नीचे का आप पार्शल प्रॉफिट बुक करके ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं। और जो लोग नई खरीदारी करना चाहते हैं वो भी अगर देखें तो अठारह रुपये का स्टॉप लॉस लेकर, ध्यान से सुनिए, अठारह रुपये का स्टॉप लॉस लेकर दो स्टेप में बाई कर सकते हैं। ये सबसे बढ़िया तरीका होता है, एक तो करंट मार्केट प्राइस के ऊपर, और बाई चांस ये अगर नीचे आता है और उन्नीस सॉरी जी हाँ, उन्नीस रुपये और पचास पैसे के आसपास आता है, पच्चीस पैसे आप ऊपर नीचे रख सकते हैं, तब आप इसके अंदर दोबारा खरीदारी कर सकते हैं। तो इससे जो है आपकी प्राइस जो है वो एवरेज हो जाएगी। तो उसके बाद देखें तो फिर से इसके अंदर एक अच्छा खासा रनअप आ सकता है। सबसे पहला टारगेट तो पच्चीस रुपये ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा खासा एक इसने रजिस्टेंस फेस किया था। उसके बाद वह कहाँ पर जा सकता है, अगर पच्चीस को क्रॉस करता है तो ये थर्टी रुपीज़ तक जा सकता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर टिक मार्क किया है, ये आप देख सकते हैं कि, और ये टिक मार्क कैसे किया है तो कि ये इसका जो थ्री मंथ चार्ट है, यहाँ पर एक उस पिछले दिनों के अंदर यहाँ पर इसने एक सबसे पहले अगर देखा तो यहाँ पर एक सपोर्ट भी इसने लिया था, उसके बाद रजिस्टेंस लिया था। तो ये फिर से वहाँ पर जा सकता है अगर पच्चीस को क्रॉस करता है। तो ये सारे का सारा लेवल जो है आप ज़रूर नोट करके रखिए। फंडामेंटल भी इसके कंपनी के सुधर रहे हैं। और एक चीज़ और है कि इसके जो थ्री इयर्स का जो लॉक इन पीरियड होता है फ्रेंड्स, बड़े बड़े इन्वेस्टर्स का, वो भी मार्च महीने के अंदर पूरा होता है। तो उस वजह से भी स्टॉक को जो है ऊपर खींचा जा सकता है। तो शॉर्ट टर्म के लिए आप इसका लाभ ले सकते हैं विथ स्टॉप लॉस, अपने हिसाब से, अपनी कैपेसिटी के हिसाब से। दूसरी शेयर है uco bank. इसके अंदर एक काफ़ी ज़्यादा रनअप आई। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पिछले दिनों में शेयर जो है तकरीबन तकरीबन चौदह रुपये के आसपास था, वहाँ से क्या रनअप लिया, या दो गुने से भी ज़्यादा भाग गया। अब इसके अंदर क्या किया जाए, तो सबसे पहले इसकी डिलीवरेबल क्वांटिटी हम देखेंगे कि यहाँ पर छः दिसंबर को इसने रैली स्टार्ट की थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। इससे पहले अगर आप देखें तो यहाँ पर आप देखें तो कुछ ज़्यादा ट्रेडिंग हो नहीं रही थी, लेकिन यहाँ से एक अच्छी खासी ट्रेडिंग की शुरुआत हुई। और ज़रा डिलीवरी देखिए, ये एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़, चार करोड़, पाँच, चार करोड़ से ज़्यादा, इतनी ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवरी ऐड हो रही है। तो अच्छा खासा माल जो है यहाँ पर उठाया गया है पिछले दिनों के अंदर। और इसका भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट देखें तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। ये रैली ऐसे ही नहीं आई है। यहाँ पर देखें तो इसका जो रेवेन्यू जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ा है और साल दर साल बढ़ा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बढ़ा है। आप देख सकते हैं इसका नेट प्रॉफिट अगर इसकी बात करें तो काफ़ी बढ़िया, दो सौ पाँच करोड़ से पाँच सौ करोड़, ढाई गुना इसका बढ़ा है साल दर साल की बात करें तो। और तो ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। और इसका जो आने वाला क्वार्टर है उसका रिजल्ट भी आने आने की अच्छी आने की उम्मीद है। और ये इसका वीकली चार्ट है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर शॉर्ट टर्म की बात करें कि शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म के लिए ही मैं बात करूँगा, ज़्यादा लॉन्ग टर्म की नहीं। तो शॉर्ट टर्म का मतलब होता है पंद्रह दिन से एक महीना, और मीडियम टर्म की बात होता है एक महीना <clears throat> सॉरी एक महीना, दो महीना, तीन महीना या फिर छः महीने तक की। तो ये इसका वीकली चार्ट है। इसके अंदर हालांकि कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है चार्ट के अंदर क्लियरली जो है वो मैं बता रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर ये इसका मंथली चार्ट है दोस्तों। ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगे तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। मैंने इसी बात को मैंने पिछले वीडियो में बताया था। यहाँ पर देखें क्लियरली विजिबल है, ये 200 मंथ का मूविंग एवरेज जो कि सैंतीस रुपये बीस पैसे के आसपास है। और स्टॉक ने यहाँ पर ही एक, क्योंकि सबसे बड़ा इसका रजिस्टेंट है, यहाँ से ही एक रजिस्टेंट लिया, नीचे आया है। ये बात मैंने बोली थी अपने पिछले वीडियो के अंदर। तो इसी बात पर लाइक ज़रूर कीजिए, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि स्किप मत किया कीजिए, वीडियो को पूरा देखें, लाइक ज़रूर कीजिए। और यहाँ पर देखिए तो अब ये यहाँ पर एक रेजिस्टेंट फेस कर रहा है और ये नीचे आ गया है।
अभी इसका करंट मार्केट प्राइस है तकरीबन इकतीस रुपये सत्तर पैसे। तो इसका अगर आपको नई फ्रेश बाइंग करनी है तो आप इसके अंदर तो मैं यही बोलूँगा कि आप दो से तीन टुकड़ों में बाइंग कर सकते हैं, step by step staggered buying. और <clears throat> एक तो आप करंट मार्केट प्राइस के ऊपर बाइंग करना स्टार्ट कर सकते हैं और बाई चांस ये जब थर्टी रुपीज़ और पचास पैसे के आसपास आई तब वापस से आप दूसरा स्टेप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं और दूस-, तीसरी बाइंग जो है वो उनतीस रुपये के आसपास कर सकते हैं। इसके अंदर इसका जो मेजर सपोर्ट एरिया है वो मुझे ऐसा लग रहा है कि सत्ताईस रुपये पचास पैसे है, तो इसी के आसपास का एक स्टॉप लॉस लेकर आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। और जो लोग होल्डिंग इसके अंदर रखते हैं वो अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इसी सत्ताईस रुपये पचास पैसे के आसपास रख सकते हैं। आप अपने हिसाब से थोड़ा ऊपर भी रख सकते हैं या फिर पार्शल प्रॉफिट बुक भी कर सकते हैं। और मैंने क्लियरली बोला था कि सैंतीस रुपये के ऊपर आप इंट्राडे ट्रेड भी ले सकते हैं, ये भी मैंने बोला था। और यहाँ पर पार्शल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, जो भी आपको ठीक लगे। तो ये मैंने सारे के सारे लेवल बता दिए, शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म, और ये कहाँ पर जा सकता है। अगर ये भी इसके लिए, अगर या ये थ्री मंथ्स का चार्ट, थोड़ा सा लंबा चार्ट मैंने बताया, यहाँ पर दिखा रहा हूँ, जो पिछले समय में यहाँ पर देखिए तो दो हज़ार बारह तेरह में ये आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं कि इसने एक सपोर्ट लिया था जो कि तकरीबन पैंतालीस रुपये के ऊपर था। यहाँ पर मैंने जो है टिक किया है। और उसके बाद यहाँ पर भी देखें 2016 में अच्छा खासा कंसोलिडेशन हुआ, एक रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा पैंतालीस रुपये तक। तो जैसे ही ये सैंतीस रुपये को पार करेगा तो ये पैंतालीस तक जा सकता है। और एक बात और कि यहाँ पर अच्छी खासी डिलीवरी उठाई गई है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये रैली ऐसे ही स्टॉप नहीं होगी। I don't say I don't think so कि ये रैली स्टॉप होगी। इसके अंदर भी थोड़ा सा कंसोलिडेशन होगा, उसके बाद फिर से इसके अंदर एक तेज़ी अच्छी खासी बन सकती है। तो आप जो भी ट्रेड लें वो अपने कैपेसिटी के हिसाब से लें, और हमेशा मैं बोलता हूँ कि स्मॉल क्वांटिटी में ट्रेड लें, स्टॉप लॉस रखें, उसके बाद ही कोई ट्रेड लें। और आपके कुछ सवाल है, कुछ समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप सबसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने सारे ग्रुप्स के अंदर शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही वीडियोस के लिए मेरे प्रीवियस वीडियो भी देखिए, शॉर्ट वीडियो, लॉन्ग वीडियो, और अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो मैं हमेशा देता हूँ, कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी खुद की रिसर्च करें, उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। So thank you.